आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि पात्र का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले पात्र का अर्थ समझते हैं। पात्र का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है और पात्र का एक अर्थ होता है किसी चीज़ का उचित होना, योग्य होना, या वह व्यक्ति या चीज़ जो किसी विशेष कार्य के लिए उपयुक्त हो या उसकी हकदार हो। तो पात्र का विलोम शब्द यानी विपरीतार्थक शब्द हो सकता है अपात्र, और अपात्र का अर्थ होता है अयोग्य व्यक्ति या उचित, यानी कि जो किसी चीज़ का हकदार ना हो या किसी चीज़ के काबिल लायक ना हो तो उसको हम अपात्र कहते हैं। तो आइए अब हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं कि वह इस पुरस्कार का पात्र नहीं है, या फिर आप कह सकते हैं कि सही पात्र को मदद मिलनी चाहिए, या फिर आप कह सकते हैं कि अपात्रता के कारण उसे कई अवसरों से वंचित रहना पड़ा, या फिर आप कह सकते हैं कि अपात्र लोगों को जिम्मेदारी सौंपने से समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।